निकलते थे जब भी सड़कों पे तो लोकडाउन में पिटाई का मजा लेते थे पतनी बेची थी बेशन लियाओ एक किलो और हम सूजी लेके घर लोड़ते हैं डेश्ट की राजधारी दिल्ली से हमारे बीच पे एक ऐसे शांदार कवी आए हैं जो तुरंत कवीता बनाते हैं जिनका नाम भी है सुनहरी लाल तुरंत रूप उनका बसंत हो जैसे सरश्टी का आधी अंत हो जैसे नाम कितना प्यारा तुरंत हो जैसे आप सब के तालियों के बीच बुलाता हूँ तुरंत अभी हमारे सेंडल जी कहूं क्या कहूं सांडल जी ने एक बहुत अच्छी बात बताई मैं वही से सुरू करूँगा ई रिक्सा और उ रिक्सा और ई कुत्ता और उ कुत्ता अब ई कुत्ता की बात बताता हूँ सबसे पहले आज मैं जब आया था तो हमारे गंगवार जी ने उपर कमरे में हमें रुका हुआ है एक पिल्ला छोटा साइजन पता नहीं कहां से लिया है सबेद रंग का ई पिल्ला इतने बड़े बड़े तो बाल है उसको और हाथ पर इतने छोटे-छोटे से और सारा सरीर पर बाल इबाल सफेद रंग आये बहुत तेजी से दोड़ता हूँ आया मैंने सोचा कि रूई उड़के आ रही है मैंने उसे पकड़ा तो एक्दम करने लगा और मैंने उसको जैसे पकड़ा और इतना अच्छा लगा चार-पांस बास को पुचका रहा तभी गंगवार जी आ गए और अधे क्या कर रहे तुरंत जी क्या कर रहे हूँ मैंने की पुचकार रहा हूँ तो जिदर से इसे पुचकार रहे हूँ इदर इसका मूह नहीं हुए तो ये ऐसे एरिक्सा और इपिल्ला उपिल्ला इपिल्ला जाए अपनी पतनी को बुलाता है इपिल्ला दरसल ऐसे घरों में पाला जाता है जहां पर अंग्रेजी बोलने बाले जादा होते हैं उसको आवाज देजें आप कम ओन कम ओन तो आएगा वा वा ऐसे करता हुआ और जो सड़क बाला होता है ना उखता उसको आप ऐ आप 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 और जो कुट्ता हो ताम उंग्रेजि की ऱंट इंदी हम अपनी वाइफ को बेल कॉल डारेक्ट सब जो की सामने बूलाता है बहुू। बहुू। देखो कुट्टे के लिए इतनी कवता हैं और बागी कुट्टे अभी देखो क्या करेंगे तो देखिए गया वह अवाद लगाता है तो फिर महले वाले उसको हीट और लाठी से मारते हैं साला बहु को यही उलाएगा तो कैसे करता हो बहु अब कविता सुनाते आप अकेला जी ने शुरू में कहा था कि हमने एक बहुत बढ़िया गोल दस्ता सजाया है उसमें रंग बिरंगे फूल आपके सामने रखे हुए हैं मैं उन समय गोवी का भोल हूँ और अच्छा लगे तो सुगो खुस्वू उसे हैं ने इसमें सबजी बनाने के काम आ सकता हैं तो आप सबजी बनाते हैं इनका रंग आपने देख लिया आप मेरा देख लिया पत्रकार साब के हम भी कुछ रंग जमाने का हुनर रखते हैं हम भी कुछ रंग जमाने का हुनर रखते हैं और रंग पे रंग चड़ाने का हुनर रखते हैं और किसी का रंग चड़ रहा हो किसी के ऊपर तो रंग में बंग मिलाने का हुनर रखते हैं के हम तो रोतों को घड़ी भर में हसा लेते हैं जैसे मचुआरे मचलियों को फसा लेते हैं और कोई जलता है तो जलता रहे जलन लेकर हम जहनुम में भी जन्नत का मजा लेते हैं बहुत बहुत जन्वा सर तो टेंशन जा होती है यहां के लोग तो छट भी टपक थी तब भी टेंशन नहीं लेते साब सोचते हैं कि आज तो इंद्र भगवान लेंटर तोड़के छट फोड़कर मेरे घर में अंदर आ गई और तूटे कमरे में बहारों का मजा लेते हैं और मूंग पलियों को भी बादाम समझे खाते हैं और बेर खा करके छुआरों का मजा लेते हैं यह है जाप और हम दिल्ली वाले कट्टरी मंदार हमारा नेता भी ऐशास ही कट्टर ही मन दार हम भी कट्टर हूसान जाए हम जूट किती वोलें लेकिन है कट्टर के बंद पे किट का नया माल बदल देते हैं और लोग बनते ही बड़े चाल बदल देते हैं और हम तो उनसे भी सनम चार कदम आगे हैं साल होता नहीं ससुराल बदल देते हैं बाबा वाजी बात रही हैं जी ससुराल की दरसल मेरे ससुराल वाले किराये पे रहते हैं मकान मालेग छे मेने बाद ससुराल का खाली कर रहा है चलाओ दूसरे महल्ले में ससराल दूसरे मोलने पहुंचती है बदल जाती है मस्तों करके जिंदगी जीते हैं देखो तब कोरोना लगा लोकडाउन हुआ और जब लोकडाउन हुआ तो हम लोक हुए डाउन नहीं हुए पत्रकारों ने खूब पत्रकारता की रोज अख़बार घर पे आया पुलिस वालों ने अपनी आठ पुटी छे पुटी बैक्सीन जो हाथ में लगी रहती है उससे सब का इलाज किया घर से बाहर नहीं निकलने दिया किसी को जब घर से बाहर नहीं निकले तो बीमारी नहीं हुई दूसरी बारी जो लहर आई थी दूसरी लहर में लोगों ने कहा कि हम खुल के बाहर रहेंगे कुछ नहीं हो रहा तो पुलिस वाले भी ठोड़े धीले पड़ गए फिर ज़्यादा बीमार हुए लोग ज़्यादा स्वर्गबासी हुए जब पुलिस वाले लठ लगाते थे पीछ बाड़े पे तो आदमी जो ना ऐसे ततया की तरह से जाड़ता हुआ भागता था इसकूटर पे देखा हुआ आपने इसकूटर पे जा रहा है और उसमें पीछे से लगाया हे और वह इसकूटर छोड़ सीब तरतर रख देखा है स्कूटर पे लिए उम मे था तो ऐसी हालत में मैने चार पंगतिया लिखी घर में घर में लढ़ बंद रहते थे ज़ल जी निया और पखोड़े बना बना के पत्री को खिलाते थे पतनी घर में रहते रहते भूतिनी सी वह गई थी पहहर सारे ब्यूट्वी पालर बंद थे मुझे धिकलाही थे उसकी मुझसे बड़ी होगी गोगट गोगट रहने लगी थे अब मुझसे कहती थे आज हूम अजिबू नाओ याल जले भी बनाओ बजार में बजार तो बंदे कभी रस्गुल ले बेच पो जाओ कभी रस्गुल ले कभी कुछ तो रोज बनाते थे और कैसा आनम दिलिते थे देखिए साब कि घर बनाते थे मिठाई का मजा लेते थे घर बनाते थे मिठाई का मजा लेते थे और गोल गपों में खटाई का मजा लेते थे और उब कर इन से निकलते थे जब भी सड़कों पे तो लोकडाउन में पिटाई का मजा लेते थे पतनी बेज़ती थी बेशन लियाओ एक किलो और हम सूजी लेके घर लोडते हैं पतनी कहती थी लियाए मैं यहां सूजी लाए हैं कित्ती लाए हैं यह पता ना देखेंगे थेला में आठ डाल के कितनी तो जोला में हाठ डालते थे तो पता नहीं लग पाते थे कितनी हैं तोल ही नहीं पाते थे इतनी थे दो आप सुझी होती थे तो लोट के घर पे रजाई का मजा लेते थे लोट के घर पे रजाई का मजा लेते थे और गर्म बोतल से सिखाई का मजा लेते थे और तूट जाती थी हड़िया पुलिस के डंटों से तो ओन लाइन ही दवाई का मजा लेते थे अच्छा लग रहा है लोग दिल से सुनाते हैं और दिल से सुनते हैं पहले मैं एक किस्सा सुनाने जा रहा हूँ आपको वो सुन लिजिए फिर उसके बाद में बेसुना किस्सा यह है कि जब मैं ग्यार्मी क्लास में पढ़ता था तो एक अर्चना जैसी बहुत अच्छी सुन्दर सी लड़की हमारे साथ पढ़ती थी और उसके बाल बहुत लंबी थे चोटी बहुत लंबी होती थी और जब चोटी लंबी होती थी ऐसे हिलती थी और ऐसे हिलती थी तो उससमें एक गाना चला था सन सत्तर की बात है कि चाल में ठुमका कान में ठुमका कमर रुप चोटी लटके और उस गाने मुझा नाम था राम दुलारी एसी लंबी चोटी वाली महला जो सफेद चोटी थी और खूब नीचे लटके हुई थी मुझे एक दम रामदुलारी याद आई रामदुलारी की भी ऐसी थी लेकिन वो काली थी मैं थोड़े सोचा मैंने कि 48 साल बाद मिली है सायद सफेद तो होगी होगी क्योंकि मैंने तो काले पी लिकर रखें गरम पानी से ना लेता हूँ तो काले जाते हैं ठंडे से नाता हुथ तो सफेद हो जाते हैं तो दो तीन वार उसको इधर उधर से देखा लेकिन समझ में नहीं आई वो रामदुलारी है कर नहीं फिर मैंने सोचा कि बोई वाला गीत कहा कर देखता हूं वगर रामदुलारी होगी तो देखे हैं नहीं तो कोई और होगी मैंने पीछे देख लिया था भागने की रस्ता है कोई नहीं था मेरे पीछे मैंने जैसे ही गाया कि चालू में ठुमका कानू में जुमका कमर पे चोटी लटके एक दम उसने देखा पर लटके अरे तु यहां भी आ लिया और इतना कहा मैंने पीछे गर्दन घुमाली में जैसे मैं उसको सुनाई नहीं रहा हूं पीछे कोई नहीं था आगे से आफ़त जो आनी थी आगई पीछे जितनी आफ़त और बढ़ गई मेरी पतनी को मैं घर पर छोड़ गया था वो मेरी पीछे लग कहीं से आगया ओली तुमारा नाज जाय तुमारा नहां पूजा करनी आये बजन का रहे हो गाने फिल्मी ओरतों को देखके अरे मैंने की मैं तो भजन का रहा हूँ पागल तुक पागल हो गई है मैंने आग तक तो सुना नहीं यह बजन तुमने आज कौन सा नया भजन लग लिया मैंने दोबारा सुन मैंने एक तब यूटर्न तुरंत मारा और तुरंत क्या मारा था यूटर्न मैंने कि सुन ऐसे हाथ जोड़े अकिला जी ऐसे हाथ जोड़े मैंने और आख बंद करके मैंने सुन अब कि चालों में थुमका काणों में जुमका कमर पे चोटी लटे के ओ मया का मर पैचोटी लटके हो गया दिल का पुरजा पूरुजा लगे पचासओं जटके बोली इस तुम्हे डीका माता का पूली माता का वजन न ये तुम्हें पागल वना रहा該 ये बहुत पेले से रहा है मेरे मेरे अलिए गाया करती हो वोड़ी तुम को नोग में जा ही किलास पहलू गल्थ परेंड गल्थ परेंड बतारी में जी गल्थ परेंड